अभी तक हम जिकर कर चुकी हैं कि पेड और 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 गैनिक कैसे दो डिफरेंट मेडियम्स हैं जिनके तहात हमाएं पर ट्राफिक आती है लेकिं हमें ये भी understand करना है कि कस किस सरह से मीडिया डिजिशल पे काम करता है और हमें किस किस सरह से मीडिया को create करना होता है और मीडिया से मुराद वो content या वो space है जो आप on करते हैं इस तक digital पर जिस तना मीडिया available है उसको हम 4 categories में divide कर सकते हैं पहला paid, paid मीडिया कहलाता है, दूसरा earned मीडिया कहलाता है, तीसरा shared मीडिया कहलाता है और चौता on मीडिया कहलाता है इन सब चीज़ों में सबसे important बात on मीडिया है, वो ये वो मीडिया है जो आप on करते हैं तो on मीडिया में क्या क्या आता है, on मीडिया वो सब चीज़ों का नाम है जो मीडिया आप on करते हैं आप किसकी मलकियत रखते हैं? आप अपनी डुमेन की मलकियत रखते हैं, आप अपनी वेबसेट की मलकियत रखते हैं, आप जो content create करते हैं, आप जो article create करते हैं, वो आपकी मलकियत होती है, आपकी वीडियो आपकी मलकियत है, या इस तरह से जितने भी आप चीजें create कर रहे है उसमें चाहे ई-book है, चाहे आपका image है, चाहे आपका infographic है यह सब content आप on करते हैं और सबसे important यही content होता है क्योंकि जब आपको content चाहिए आप इसी content को promote करते हैं इस content के ओपर आपने traffic लेके आनी होती है क्योंकि यह आप on करते हैं आपको जब इसको प्रमोट करना हो तब आप इसको पे करके प्रमोट कर सकते हैं तो जितना मीडिया आप पे करके हासिल करते हैं जितनी ट्राफिक आप पे करके हासिल करते हैं उसको पेड मीडिया में शमार किया जाता है For example, आप कहते हैं कि जी मैंने website तो create कर ली है, मुझे अब इसको pay करके जल्दी उपर आना है ताके हम foreign से traffic लेना शुरू कर दें वो आप जो traffic आना शुरू हो जेगी वो paid media के तहट कहलाई जाएगी और इस paid media को आप depend करते है कि कितना budget आप spend करेंगे और उतने budget के तहाद आपको अतनी traffic मिल जाएगी तो own media को आप pay करके promote कर सकते हैं लेकिं फिर आप एक और authority बिल्ड करने के लिए एक और काम करते हैं आप own media अगर अच्छा बना लें अगर आप article अच्छा बना लें अगर आप e-book अच्छी लिख लें तो वो earn भी की जा सकती है traffic जो कि आप जिसके लिए आप pay कर रहे थे so earn कैसे की जा सकती है हमने पहले जिकर किया viral content कैसे viral होता है so viral content basically earn media की एक शकल है जिसमें आप क्या करते हैं कि आप वो मीडिया वो feedback earn करते हैं उन चैनल से जो आपको help करते हैं grow करने के लिए for example आपने कोई बहुत अच्छा काम किया है तो आपको media coverage देगा कि आपके अपर article लिखे जाएंगे आपके अपर interviews होंगे ये वो चीज़े हैं जिसके लिए आप पैसे तो नहीं देते लेकिन आपको फिर भी लोग promote करते हैं ये आप earn करते हैं ये आपकी कमाई होती है ये traffic आपकी कमाई होती है जो कि आप अपनी quality से earn करते हैं तो आपको ये understand करना है कि जितना अच्छा आपका owned media होगा और अगर वो लोगों की help कर रहा है अगर वो लोगों को benefit दे रहा है तो लोग उसकी virality में आपकी help करेंगे वो उसको promote करेंगे शेयर करेंगे चोथा मीडिया जो है वो shared मीडिया है shared मीडिया सोचल मीडिया से related है और ये काफी है तक earned मीडिया से मिलता जुलता ही है earned मीडिया में लोग ज़्याद दर PR की बात करते हैं PR मतलब public relations या publicity publicity क्या होती है कि आपकी company ने कोई अच्छा काम किया तो मीडिया ने coverage दी अख़वारों ने आपके बारे में लिखा टीवी ने interview किया वो आपने earned किया सोचल मीडिया भी almost इसी चीज़ का नाम है लेकिन सोचल मीडिया में social channel की dependency आ जाती है social channel की dependency मतलब कि आपने कोई content create किया तो वो social channel पे viral हो गया वो कोई image भी हो सकता है वो आपकी कोई video भी हो सकती है वो आपके different और भी कोई aspect हो सकता आपकी website का तो ये सारे जो तीनो mediums हैं ये total depend करते हैं चोथे medium पे जो basically on media है अगर आप इस media को own नहीं करेंगे तो आप paid, earned ये shared media में आप flop हो जाएंगे अकसर लोग ये समझते हैं कि वो सिर्फ facebook page बना लें तो वो अपना business चला सकते हैं वो shared media की एक example है problem ये है उसमें कि अगर आप facebook page बनाएंगे वो एक अच्छी बात है facebook page बनाना लेकिन सिर्फ facebook page बनाना एक अच्छी बात नहीं है आप सिर्फ facebook page पे rely करेंगे और facebook अगर कल बंद हो जाता है या facebook आपको पेज बैंड कर देता है तो आपका सारा media dead हो जाएगा आपको ये चाहिए कि आप उस shared media से या फेसबुक से या और भी आपने कुछ social channel पे अपनी profile बनाई है वहां से आप traffic अपनी website पे लेकर आएं ताकि आप website के थूँ उनको track कर सकें उनको convert कर सकें उनको subscribe कराएं अपनी email इसमें ताकि जब वह आपके पास आएं तो आपका एक asset बिल्ड हो जाए आप बेशक millions of millions fan बना लें आप followers बना लें social media channels के उपर ultimately क्या होगा जिस दिन आपका page बन्द हुआ जिस दिन Facebook के बाद कोई नई company आ गई या जिस दिन Facebook बन्द हो गया वो आपका सारा media dead हो जाएगा और इसकदर उसमें investment जो आपने की होगी वो भी dead हो जाएगी इसी तरह से paid media में भी advice ये किया जाता है कि आप अपने on media को pay करके promote करें और सिरफ pay पे rely ना करें तो आप paid media में पैसे जितने लगाएंगे और जब तक लगाएंगे तब तक आपको traffic मिलती रहेगी लेकिन जैसे ही आप पैसे बंद करेंगे तो आपकी traffic गिर जाएगी तो आपकी कोशिश यह उनीच चाहिए कि आप अगर foreign traffic लेना चाहते हैं तो आप paid media अच्छी बात है उसको जरूर करें लेकिन उसके साथ आप अपनी traffic अपनी website के ओपर या अपने on media के ओपर लेके जाएं ताके लोगों को आप याद रहे जाएं नेक्स टाइम वो आपको pay करके ना उनको मिलें आप आप वो directly भी आपके पास आजएं तो आपकी direct traffic हो जाएगी तो इसी तरह से सबसे important बात क्योंकि हमने आगे चलके यह discuss करना है कि SEO कैसे करनी है SEO जब भी होती है वो on media के ओपर होती है on media आपका जब होगा वो content जो आप on करेंगे उसके ओपर आप SEO करेंगे बाकी चीज़ें आपको support करेंगी लेकिन आप SEO के तहद आप on media अगर miss करेंगे तो बाकी चीज़ें भी आपको support नहीं करेंगी और SEO भी आपकी नई होसे करेंगी एक अच्छी डीचर marketing strategy जो कि SEO से बाहर है लेकिन फिर भी इस scenario में अच्छी डीचर marketing strategy यह होती है कि आप सब चीज़ों का बराबर इस्तमाल करें सब चीज़ों में आप महारत हासिल करें तो आप center में देखेंगे कि authority build हो रही है जो कि authority build करने के लिए आपको own media भी चाहिए जिसमें आप organic traffic भी लेंगे आप pay करके भी traffic लेंगे आप earn भी करेंगे और आप shade media से भी traffic लेंगे तो ultimately आप एक पूरा authority 360 authority build कर लेंगे जो आप एक authority एपसेट बन जाएंगे तो लोग आपको जानेंगे भी और आपके लिए असान होगा खुद के business को promote करना और आप लिए भी असान होगा कि आप अच्छी marketing कर सकें और एक brand बन सकें